गुद मॉर्निंग स्टूरेंज, हरी कृष्णा, तोड़े अवर जंडरल नॉलेज पीरिएड, तो टेक आउट यूर जंडरल अवेर्नेस वोग और शोद पेज नंबर 77 W, E, A, T, H, E, R, Weather, Weather means मौसम, आप कहीं बार बोलते हैं आप सर्दी का मौसम आने वाला है या अभी बारिश का मौसम चल रहा है, तो पूरे यहर में वैदर चेंज होते रहते हैं, मौसम बदलते रहते हैं, ठीके, तो आज हम उन्हीं कुछ वैदर के बारे में पढ़ेंगे, है means, गरम, cold, thunday, rainy, बारिश वाला and windy, हवाला, यानि एक दिन गरम भी हो सकता है, किसी दिन थंड़ा भी हो सकता है, किसी दिन बहुत बारिश आ सकती है, या किसी दिन बहुत हवाय चल सकती है, ठीक है, अब भी सर्दी का मौसम आ रहा है, यानि cold, cold weather आ रहा है, okay now look here is picture को देखिए आपको एक ऐसा डे लग रहा है yes hot day hot day means गरम दिन गर्मी में आप क्या करते हैं पंखा चलाते हैं कूलर चलाते हैं ठंडर ठंडर जूस पीते हैं आइस क्रीम खाते हैं है ना तो ये hot day याणी hot weather cold day जब cold weather होता है मौसम भूछ ठंडर ठंडर जूसमें क्या करते हैं थंडर एक सान्य स्ोफ भी पेहों के भीते हैं भीत हैं रहाँ प्रूट्र जाकेट भीती हैं तो कपशिए पैनेगें तो थाटीन सुल. Coles weather Rainy day यहां देखिए आप Umbrella कब लेते हैं जब बहुत तेज बारिश होती है उससे में आप क्या करते हैं Raincoat पहन के रहते हैं Umbrella लेकर चलते हैं बारिश Rainy day Windy day Windy day क्या होता है जब बहुत तेज तेज रहुत चलती है Windy day यानि Windy weather होता है मैं यहां से प्वेleサ न सब मैच दो उप student मैच करना है इस एस सबने स्वॉैटर पहिन रखें कैप लगा रखी तो कौन से मौसम में था यह यहने मित हुआ क्या हुआ यह क्या हुआ बारिश होती है नहीं तो तो आप इसे लेहनी दे से मैच करेंगी यहांए से मैच करेंगे हाट वेदर कव होता है जब होता है तम क्या करते जूस पीते हैं आप इससे माच किजी देखे बहुत तेज देज हवा चल रही है लीज उड़ रही है ना अम्रेला भी उड़ता वासा लग रहा है तो इक कौन से वेदर में होता है विंडी वेदर में शोदा पेज नमबर 83 वाट वी डू निशा गोस टू स्कूल इन दो मॉर्निंग एक डे होता है उसमें भी अलग-अलग टाइम होता है मॉर्निंग मींज सुबह आफ्टर नून मींज दो पहर नाइट मींज राच इवनिंग मींज शाम आप क्या करते हैं सुबह सुबह उठते हैं ब्रश करते हैं नहाते हैं इसकूल आते हैं वो कब करते हैं आप मॉर्निंग में निशा गोस टू स्कूल इन दो मॉर्निंग पर में जाती है, निशा गोस टू बैद एट नाइट निशा सोने कब जाती है, सौरी, पहले आफ्टरनून के बाद आता है, इन दे इवनिग, निशा प्लेज विथ हर फ्रेंड, और दोपर के बाद के आता है, इवनिग, इवनिग में क्या करती निशा, अपने फ्रेंड्स क साथ खेरती है and then evening के बाद night. Nisha's go to bed at night और after evening जब night आती है, रात होती है, Nisha goes to bed. वह सोने के लिए बैट में चली जाती है. First morning, afternoon, evening and night. Now our class is over. Hare Krishna.